अब तो सचिन को भी गलत लग रहा है, ये सचिन की बीवी को भी गलत लग रहा है, नेहा तिवारी को भी गलत लग रहा है, और ये जो इनका सारा ग्रुप है सबको गलत लग रहा है, ठीक है। लेकिन पहले जो अब सचिन जो ब्लॉग डाल रहा है और अपने ब्लॉग में बोल रहा है कि नेहा ने मेरे साथ ऐसा किया है, वैसा किया है, तो भाई पहले क्या तुम्हारी आँखें फूट गई थी क्या? तुम अपनी बीवी को धोखा दे के तुम दूसरों के साथ रंग रलियाँ मना रहे थे तो तुम्हारी आँखें फूट गई थी? अब तुम एक लड़की पे उंगली उठा रहे हो जबकि वो अपनी लाइफ में मूव ऑन कर रही है, आगे बढ़ रही है। अब तुम उस लड़की पे अब उंगली उठा रहे हो, ये कुछ नहीं उंगली उठा रहे, तुम सिर्फ व्यूज़ के लिए ये कर रहे हो, ठीक है। व्यूज़ पाना चाहते हो, बाकी ये कुछ नहीं है। ये सारा ब्रह्मांड जो तुमने रच रखा है ना, ये सारी जो रामायण रच रखी है, ये सिर्फ एक व्यूज़ पाने के लिए रच रखी है, ठीक है। उधर नेहा लगी है अपने अपना ज्ञान देने, उधर सरिता जी लगी है अपना ज्ञान देने, इधर सचिन लगे हैं, इधर सचिन की बीवी लगी है। तो मतलब सचिन की बीवी को भी मैं एक बात बोलना चाहूँगी कि मतलब पहले से तो तुम्हें सब कुछ नहीं पता था, अब तुम्हें सब कुछ पता चल गया तो अब तुम सीधा सब कुछ अपना यूट्यूब पे अपलोड कर रहे हो। हाँ, क्यों दुनिया को दिखाना चाहते हो? दुनिया को क्या मतलब नेहा शादी कर रही है, या दुनिया को क्या मतलब तुम्हारा पति क्या कर रहा है, या दुनिया को क्या मतलब है कि तुम्हारे पति किसकी ऐसी तैसी कर रहा है या किसकी ऐसी तैसी में घुस रहा है? नहीं मतलब है दुनिया को। तुम अपनी परेशानी अपने घर तक रखो ना, अपने घर पे भी सुलझा सकते हो, अपने घर पे भी सिमट सिम, सिमट सकते हो इस चीज़ों को। लेकिन नहीं, तुमको फेसबुक पे, यूट्यूब पे, तुमको इंस्टाग्राम पे, क्योंकि तुम्हें पैसा कमाना है भाई, तुमने धंधा बना लिया है ये, ठीक है। मैं नेहा को भी बोल रही हूँ, मैं सब चीज़ के सब लोगों के बारे में बोल रही हूँ, तुमको पैसा बनाना है, तुमको धंधा बना लिया है तुमने ये पैसा कमाने का। कि ठीक है, अगर वो चलो ठीक है, वो अपना मूव ऑन कर रही है, आगे बढ़ रही है। मैंने तो ऐसे तक लोग देखे हैं जो एक मैरिड होने के बाद दूसरी जगह मुंह मारते हैं, उनका क्या करोगे तुम? और जब अगर तुम्हारे पति में इतनी इतनी ही पवित्रता है, तुम्हारे पति में तुम्हारे लिए इतनी ही पवित्रता थी, तो उनको पहले देखना चाहिए था ना कि मैं मैरिड हूँ, मैं इसका भाई लगता हूँ या ठीक है, उसको सहारे की ज़रूरत थी, उसने ले लिया सहारा। तुम्हारे भाई को, तुम्हारे पति को तो कंट्रोल में रहना चाहिए था ना। उसका तो हस्बैंड ख़त्म हो गया था, उसके साथ तो दस लोग हाथ सेकने की सोच रहे होंगे और दस लोग उसका सहारा बनने की सोच रहे होंगे। बट तुम अपना तो देखो भाई, तुम तो मैरिड होके, तुम्हारे परिवार होके तुम उसमें घुस रहे हो जाके। अब पता नहीं क्या हो गया है कि अब आ, कि नेहा बनी सोतन, नंद बनी सोतन, ये चल रहा है, ट्रेंड चल रहा है, नेहा बनी सोतन, आ, नंद बनी सोतन, ये ट्रेंड चल रहा है। गलत बात है ना, ऐसे नहीं बोलते भाई किसी को, तुम उसमें घुस रहे हो, ये सब तुम क्या कर रहे हो, किसी की धज्जियाँ उड़ा रहे हो, किसी की इज्जत वो उड़ा रहे हो। आगे चल, आगे बढ़ रही है वो, अपना शादी कर रही है, तुम देखा नहीं जा रहा तुमसे ये सब।
कोई भी कोई भी सती सावित्री नहीं होती है। मैं भी नहीं हूँ सती सावित्री, कोई भी इंसान सती सावित्री नहीं होती है। कोई भी लेडीज़ औरत सती सावित्री नहीं होती। हर किसी का पास्ट होता है, हर किसी का एक फ्यूचर होता है, हर किसी का एक प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो उसको अपनी लाइफ में बढ़ने दो, उसको अपनी लाइफ में मूव ऑन करने दो, उसको, उसके, उसको पति की ज़रूरत नहीं है, बट उसके जो बच्चा है वो उसको तो बाप की ज़रूरत है। अपने आप को सोच के देखो, तुम्हारा दो साल का बच्चा, पाँच साल का बच्चा है, आ, तुम्हारा बाप, उसका बाप ख़त्म हो जाए या उसका बाप उसको छोड़ के चला जाए तो अपना तो तुम जीवन व्यतीत कर लोगे, लेकिन उस बच्चे को सोचो। मेरे दो बच्चे हैं, ठीक है, मेरा भी पाँच साल का बेटा है। मैं भगवान ना करे कभी ऐसा हो किसी के साथ, लेकिन कभी इस चीज़ को सोचे ना कि बच्चा पापा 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 पापा, एक पापा वर्ड जो होता है ना बच्चे के लिए, वो पूरी दुनिया होती है ना। पापा वर्ड जो होता है ना, पूरी दुनिया होती है। बेशक माँ करती है सब कुछ, माँ संभालती है, लेकिन पापा वर्ड ही अपने आप में एक दुनिया है। तो उस बच्ची को बाप का प्यार मिल जाए, इससे अच्छी बात क्या है। रही बात बनने बिगड़ने की, तो वो तो ऊपर वाला है, भगवान जोड़ियाँ बनाता है, जब चाहे बिगाड़ दे, जब चाहे बना दे, कोई भरोसा नहीं है उसका। अपना इधर बटोरने पे पड़े लगे हैं लोग, उधर बटोरने पे लगे हैं लोग, व्यूज़ पाने के चक्कर में। भाई किसी की ज़िंदगी की, किसी की इतनी धज्जियाँ भी मत उड़ाओ। वो अपना मूव ऑन कर रही है, आगे बढ़ रही है, इससे इससे अच्छी बात क्या है। उसने रो रो के, अगर उसने रो रो के अपना नाम कमा लिया है, अब उसने पैसा कमा लिया है, उसने फॉलोवर कमा लिए हैं रो रो के, तो तुम भी कमा लो। तुम भी, तुम्हारे क्या हाथ पैर टूट गए हैं क्या? ये तुम्हारे पास फ़ोन नहीं है क्या? या तुम दूसरों को टॉर्चर करने के लिए ही बैठे हो? तुम भी कमा सकते हो, तुम भी रो सकते हो। हर किसी को रोना भी नहीं आता, हर कोई आगे, हर किसी को आगे बढ़ना भी नहीं आता, लेकिन वो बढ़ी है ना आगे। हमें नहीं आता रोना, हम नहीं कर सकते कुछ भी, तो हम बैठे, हम किसी की वीडियो वीडियो में बहुत देखती हूँ, लेकिन कभी किसी की वीडियो पे कमेंट नहीं करती हूँ। गलत बात है ना। अब उसकी लाइफ में खुशियाँ आई हैं, तमाम खुशियाँ लेके आई है उसकी लाइफ, तो ठीक है। अभी एक चलो ठीक है, कुछ नहीं।